नौस्कार बड़ी बात में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ जोती सांक्वान अंतर जाती है या गोत्र में विवा के मामले को लेकर तुगलकी फर्मान जारी करने को लेकर खाप अचायते और ऐसे तमाम दूसरे संस्थान दूसरे संगठन सुप्रिम कोट ने अवैद करार कर दिये हैं और केंद्र सरकार को भी इसे कड़ी में फटकार लगाई गई है खाप पंचायतों पर सक्ट एक्षन नहीं लेने को लेकर अदालत ने केंद्र सरकार को भी चेताने का आज काम किया तो देश की सबसे बड़ी अदालत ने आज साफ कर दिया है कि अगर केंद्र सरकार खाप पंचायतों पर बेन लगाने में सक्षम नहीं है तो अदालत को ही कदम उठाने होंगे साथ ही ये भी साफ किया गया कि बालिक यूवक यूटियों के शादी से रोकने का हक किसी खाप पंचायत किसी संस्था या किसी भी अभिभावक को नहीं है आज इशे विशे को लेकर हम चर्चा करेंगे इस रिपोर्ट के बाद प्रेव विवहा करने वालों के लिए खुश खबरी समाज के ठेके दारों पर सुप्रीम कोट का डंडा खाप पंचायतों पर किरीज सुप्रीम कोट की काच अब तुगला की फर्मान जारी किया तो खैर नहीं खाप पंचायत पर सुप्रीम कोट का हंटर आए दिन तुगला की फर्मान जारी कर अंतर जातिये विवहा के खिलाफ अपनी मनमर्जी का फैसला सुनाने वाली खाप पंचायतों पर सुप्रीम कोट ने कड़ा रुख अख्तियार करते हुए फटकार लगाई है सुप्रीम कोट ने खाप पंचायतों और ऐसे तवाम दूसरे संगठों को अवैद बताते हुए कड़ी फटकार लगाई है खाप पंचायतों पर सक्त कारवाई करने के लिए कोट ने केंदर सरकार को भी काफी तल्ख लहजे में फटकारा कोट ने साफ कर दिया कि अगर केंदर सरकार खाप पंचायतों पर प्रतिबंध लगाने में सक्षम नहीं है तो अदालत को ही कदम उठाने होंगे सुप्रीम कोट की तीन जजों की बेंच ने प्रेम विवाह करने वाले युवा जोडों पर खाप पंचायतों के हमले नहीं रुखने पर नाराज की जताई चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा के साथ जस्टिस एम खानविल कर और जस्टिस दीवाइप चंदरचूर की बेंच ने इस मामरे में केंदर सरकार के रवये पर सवाल उठाए चीफ जस्टिस ने कहा कि एक व्यस्क लड़का या लड़की अपने मर्जी से किसी से भी शादि कर सकते हैं किसी खाप पंचायत, अभिभावक, समाज में किसी और को इस पर सवाल उठाने का हग नहीं है कोट ने कहा कि खाप पंचायत ना तो किसी कपल को समन भीट सकती है और ना ही दंड दे सकती है कोट ने दो टूक लहजे में कहा अगर खाप पंचायतों को बैन करने में केंद्र सरकार आसफल है तो फिर हमें ही इस दिशा में कदम उठाने होंगे कोट ने कहा कि ये साल 2010 का मामला है लेकिन केंद्र सरकार की कमभीरता का आलम ये है कि वो अब तक सुझाफ भी नहीं दे पाई है अगर सरकार अपनी मर्जी से शादी करने वालों को सुरक्षा देने के लिए कानून नहीं लाती तो कोट इसके लिए गाईडिलाइन बनाएगा एमिक्स क्यूरी राजू राम चंद्रन ने कहा कि लौ कमिशन भी अंतरजातिये शादी करने वालों को सुरक्षा देने के लिए कानून बनाने के सिफारिश कर चुका है लेकिन केंद्र सरकार करवय या अब तक लचर है आपको बता दे के हर्याणा और पश्चिमे उत्रप्रदेश में खाफ पंचायतों की और से अंतरजातिये विवाहा करने वाले युशुवाओं को प्रतारित करने के कई मामले सामनी आए है कुछ मामलों में तो हत्या जैसी घटनाए भी हो चुनी है हर्याणा की राज्रेती को भी ये मुद्दा काफी प्रभावित करता रहा है सरकार चाहे किसी भी राज्रेते को दल की हो किसी ने खाब के खिलाफ कोई बड़ी कारवाई करने की हिम्मत नहीं दिखाए दूसी तरफ खाब को मानने वाले लोग इसे अपनी परंपरा का हिस्सा बताते हुए इसका बचाफ करते हैं स्पेशल डेस्क खबरे अभी तरफ सुप्रिम कोड की और से जो फटकार लगाई गई है जो बात कही गई है उसी विश्य को लेकर आज बड़ी बात में हम चर्चा करेंगे कुछ खास महवानों के साथ बिजेपी के और से विरिंदर जोहान हमारे साथ स्टूडियो में है साथी कॉंग्रेस से रंजिता वहता अपना पक्ष रखेंगी इने अलू प्रवक्ता रविंदर ढूल हमारे साथ हैं वरिश अधिवक्ता गुरिंदर पाल सिंग हमारे साथ हैं साथी खाप नेता सूबे सिंग समेंट भी हमारे साथ हैं और संतोष दहिया हमारे साथ हैं सवागत है सभी का इस चर्चा में शुरुआत समयन साब आपसे करेंगे ऐसी स्थिती क्या खराब हो जाती है कि सुप्रिम कोट को सरकार को ये कहना पड़े कि आप बंद कीजिए बैन लगाए ये खाब पंचायतों पर नहीं तो हम एक्शन लेंगे वास्ता में सुप्रिम कोट के सामने असली हकिकत को नहीं रखा गया जिए और हम एक बार हमारे एक बेंच को बहुत करा और उन्हें मारी बात को सुना भी उन्होंने महसूस भी किया कि खाप पंचेते अपने रस्ते पे सही है खाप पंचेते ना ही तो कभी आज तक किसी ने फर्मान सुनाया किसी को कतल करने का और ना खाप पंचेते ऐसे कारिया करती है खा कि अंदर प्रोवकेशन में आके हैं कोई कुछ कर दे ये मा कर सकती है बाप कर सकता है उसका मा मा कर सकता है उसका चाचा ताओ कर सकते हैं खाप पंचैते कभी किशों का वहार नहीं करते हैं कि आप पिस ने सादी के मनमर्जी के खिलाब इसको मार दे ये बिलकुल एक गल्त व आप परागत जो चली आरही हैं जो कई सो बर्स पराणी है और जिन्होंने आज समाज को अपने एक डाचे में अच्छे तरीके से बसने के लिए शांती काइम करने के लिए रख्या हुआ था अगर उस परकार की बाते करेगी तो खाब पंचैतिया अपने घर बैढ़े का समाज को यह बसाने के लिए बढ़ी होई थी खाब पंचैतियों मतलब यह निए को कोई तराज निकिया है लेकिन कोई जिस तरह मर्जी के खलाब बच्चे करते हैं माबाप जिसका राइट बढ़ता है जिसने उसको पाड़ा है सारी उमर अपना उसको पढ़ाया लिखाया थोड़ा सा माबाप का विराइट बढ़ता है जिसका अपने पच्छे की साद्य मर्जी से करो लेकिन उनर किलिंग कोई नहीं करता और के लिंग तो कभी कबार जो है निंग किस बात की ओपर हो जाती है प्रोवकेशन पदनी कहां हो जाती है यह बात छोड़ी है आप जो हम किसी बात को सहन कर सकता और समाज में हर वेक्ति चाज कोई कितना अपने आपको कितना साप करे हर वेक्ति यह मैसुस करता है कि मैं अपने बच्छे की साध्य अपनी मर्जी से करूं मर्जी ए खलाब को बच्चा आउट ओवेज जाकर सकता है तो और आदमी छोड़ा से इंदुस्तान के अंदर बने हो है इंदुमारी जेक्ट इनन ने बारतिया मेरी एक्ट क्यों नी बनाया क्यों बचाए तो अपना क्या शिकों के लिए अलग बना दिया है सब्सक्राइब तो आप क्यों गोत्र लिखते हो अगर गोत्र लिखा वहां तक ठीक है फिर शादी को लेकर भी सवाल खड़े किये जाएंगे सबसे पहली चीज तो मैं सुप्रीम कोट के सामने भी रखना चाहती हूं के इंट्रकास्ट मेरीजिस के कोई विखा पंचयत अगेंस्ट नहीं है और रही बात लो की देखिए हर वरग का हर समुदाय का हर क्षेतर के अपने अपने कुछ विवस्थाई हैं उनके विभार है आचरन है उनकी कुछ प्रमपराई है रीती रिवाज है जो भी कानून है एक सिवी लो है दूसरा कस्टमरी लो है और सिवी लो में आर्टिकल 13 मे साफ कहा गया है कि जो कस्टमरी लो है उसको बचाना सम्वी धान का अधिकार है देखे मैं यह मानती हूं कि जो बालिग है उसको सम्वेधानिक मूल अधिकार है कि वो कहीं पे भी शादी कर सकता है लेकिन जो हमारा एक जिसको हम कस्टमरी लो कहते हैं हमारी जो कस्टम्स है जो हमारे आचरण है, जो हमारे विभार, रिति, रिवाज़, परंप्रा हैं, वो सब को फोलो करनी पड़ेंगी और कानून ये कहता है, जो सामाजिक सरोकार है, वो उसकी तरह से सोचती है, जो कॉर्ट है, वो सिविल लो की तरह से सोचती है, उन्होंने कोर्ट ने जो फैसला सुनाया है वो लो के अकॉर्डिन तो सही है लेकिन मैं चीज पूछना चाहती हूं जो बालिग है वो तो चाचे ताउ के भी बच्चे हैं उनको भी फिर पूरा दिकार होना चाहिए यह जो हमारा सिस्टम है जो एक सोशिल फैब्रिक है उसको तोड़ने की एक बहुत बड़ी कि मैं कहती हूँ साजिश है जो खाब पंचैते वो एक कोई प्लेटफोंम नहीं है क्या सुप्रिम कोर्ट है उस साजिश में नहीं है और अदालतों के फैसले के अगेस्ट केवल अपील कर सकते हैं उनके फैसले पर हम कोश्चन मार्क नहीं लगा सकते लेकिन क्योंकि जो कानून है वो लोगों के लिए है, लोग कानून के लिए नहीं है, कोर्ट को लोगों की भावनाओं का ध्यान रखना चाहिए था, इस फैसले में कोर्ट ने लोगों की भावनाओं का ध्यान नहीं रखा, क्योंकि जो हिंदू में रिजेक्ट की मैं बात करूँ, हि वरजी से शादी कर सकतें, लेकिन अगर चाचाताओ के बच्शे शादी करने लगे, लेकिन जो कौड के लिए तो वो भी लीकल है, लेकिन जो को नहीं, य सप्वन चातू का पक्ष जाना गया सुप्रीम बउट की और से कोशिचन की गई, जो बाली की बात की गई है, बाली मे और साइंस ये प्रूव कर चुकी है कि जो सेम गोतर में बहुत नजदीक के कलान में शाधियां करते हैं उनमें जो जेने हिन्हें नहीं मलुम कि ये सुप्रीम कोर्ट के सामने जो चर्चा हुई है, वहां पर आई भी है कि नहीं सुबे सिंग जी क्योंकि उस सारी पुर्टिया का हिस्सा भी रहे हैं हर जो बालिग युवक यूती है अगर आप उसको विवाह का अधिकार दे देंगे और कल को भाई बेहन सगे भाई बेहन को भी अधिकार देंगे क्या आप नहीं हो सकता ना वो उसकी अनुमति कानूनन भ साथ साथ मुझे कहने तो दीजिए भारत में भारत के बहुसंख्यक समाज में भारत के समाज का जो मेजर हिस्सा है वहाँ पर भी वहाँ पर तो कतई इस चीज की अनुमती नहीं है और शायद भाई बहन की शादी तो किसी भी मत संप्रदाय में भारत की दर्ती पर लेकर इस देश की अदालतों का भी और इस देश में मीडिया का भी एक वर्ग है उसमें हर्याना की पस्चवी उत्तर प्रदेश की खाप परंपराओं को खाप संस्थाओं को समझे बगैर बहुत बार ऐसी ऐसी भाशा का प्रियोग किया है खाप पंचायतों के लिए जो गाली जैसा है जो उनको करना नहीं चाहिए खाप पंचायतों के सारे निर्णे सब्स्थाएं हैं अपने समाज में जो डेए जो एक दस सेकंड है आपकी आप सुन्तों लीजिए एक बात मैं कंप्लीट कर रहो हूं आप करने जीए बाकी वहमानों को भी जोड़ेंगे बाकी मैं मुझे मेरी बात तो कहने दीजिया मैं यह कह रहा हूं इस देश की खाप कर देने का परमान देने का नहीं है और मुझे नहीं लगता किसी ने मांगा आज तक नहीं किया जो ख़बरों के आजार पर बात करते हैं अगर नव विवाहित जोडों को गाउं से बाहर निकाला जाता है समेंट साब आगर आप सहमती नहीं रखते तो बताइए गा मुझे क् गाउं से बाहर निकालना घरों से बाहर निकालना सावाजिक वहिशकार करना कि आप लोगों की सजावी शामिल ने कभी कच किया है कि वहाँ किसने फरमान जारी कि गाउं से बाहर चले जाओ आप मनोज बावनिकान में मीडियाना भूरा का पंचयत नहीं थी आप उदान देते कि वहिश्कार के जो आप बात कह रहे हैं आप एक उदान तो यह देखिये कि वहाँ पर समाजिक वहिश्कार हुआ है एक बाद मैं के अंदर ऐसे बात होई थी दूसरी पंचयते न उसकी लोचना करी थी तो यह जो आप से जानेंगे उसे पहले रंजीता जी को चर्चा में जोड़ दूँ जो देखे एक जो सोचिल फैबरीकी में बार बार बात करी हूं वह मैं इसलिए करियों कि खाप पंचयत अधिकार ना कानून के पास होना चाहिए ना लोगों के पास होना चाहिए पहले जो खाप पंचायतों का विवस्था थी, जो सिस्टम था, उसमें आपने कभी देखा कि इस तरह की बच्चियों के साथ इस तरह की घिनोनी हरकत की जा रही है, आज देखो हर कदम पे बच्चियों के साथ पिछले दो दिन में पूरा हरियाना दूदू करके जल रहा है, ऐसी ऐसी पांस मासुम बच्चियों के साथ इतना अत्याचार वाए, उसमें खाप पंचायतों के उपास सुप्रीम कोड़ने करमान जारी किया है, बेसिकली मैं ये मानती हूँ कि 2000 परानी साल से चलिया ये खाप पंचायते जो है, ये समाजिक तानावाना बुंतिया ही है, और आज आप देखिए कि विकलब क्या है मारे पास, आज अगर खाप पंचायतों को आप बैन कर देते हैं, आप बंद कर देते हैं, आज भी कितने सो केस जो हैं कोर्स में पैंडिंग हैं, जो कि खाप पंचायते बैठ कर ऐसे ऐसे मसले सुलजाजा देते हैं आपस में आप लोगों ने कारिक्रम देखा होगा, पूरी तरह से सुविकार किया गया कि हमारी सजा का जो दाइरा है, हमारी सजा की जो परिभाशा है, वो ये हैं कि समाजिक बहिशकार हम लोग करते हैं, साथी गाउं से निकालना भी उसमें शाविक हैं, जो कि एक छोटा से एक्ज में अगर कोई रूल, रेगुलेशन को फोलो ना किया जाए, क्या वो परिवार चल सकता है, कुछ ना कुछ रूल्स, रेगुलेशन हर जगहां पे अपलाई करने चाहिए, तो आप मानती हैं, ये सामाजिक बहिशकार रूल्स हैं, सामाजिक बहिशकार, देखे, अगर सेम जादी को कोई वेलिड मानता हो, तो मैं आपकी बात को सुईकार कर लोंगी, कोई भी समुदाए, कोई बीवरग इस बात के से इंकार करता है, कि सेम जादी को वेलिड माना जाए, धरम जैनेटिक के डॉक्टर है, डॉक्टर विजय कुमार, गोल जी ने, उन्होंने कहा के, पांच हजार रोग तो आप बात में रहिए ना कि एक ही गोत्र में अगर शादी की जाएगी तो हम लोग सजा देते रहे हैं सजा देते रहे हैं सजा देते रहे हैं हमारी हैं सखी जब कि मुस्रिम सकी बूड़ा कोट सक्त पराई करता हैtt अज हिंदों की माद करते हं हम एक ज्कोट्र में शादी करने पर मांनते जब में मुस्लिम की बाइब के साथ सखी मासी के साथ सखे मामे के साथ शादी हो जाती है उनकी हाँ जनेटिक प्रॉफम्म आप देखते हैं तो यह चीजे नहीं है मतलब यह अपनी परंपरा अपना कस्तम और अपनी जगह के कॉरिंग ली डिपेंड करता है कि आप कहां से बिलॉंग करते है और वहां के स इनलु कैसे देखती है आज के इस पूरे मामले को लेकिन निश्चित रूप से में आपको बता दू जो ती दुर्भागया पॉर्ण ने जैसा कि अमने बताया कि रॉंग पॉस्चिरिंग तो ही है यह इंच जो जिस प्रकार की क्रिएट की गई है कि दो मामलों को बीच में गुसा दिया गया है जो सगोत्रा मेरी जेक अलग इश्यू है खाप पंचायते एक अलग इश्यू है सगुत्रा मेरी जो है यह हमारे यहां पर कॉस्ट में यह हम हिंदुस्तान के कानून के अंदर बड़ा स्पर्श्ट रूप से है कि जो कोडिफाइड लोग है उसके अप से लेकिन मैं बड़ी दुर्भागया पुर्म से कि काहिना की जो है पॉस्टिरिंग जो है मैं कहता हूं कि इसमें जिम्हेदारी सरकार की ब्रती है इस राइट पॉस्टिरिंग आप लेकर के जाए आप यदि मानले जी आप नहीं आपर पूरी तरह से खाप पंचायतों को कर दिया तो मैं तो मैं मानता हूं कि मेरे गाहों के अंदर मेरे बड़े बुड़ों का बिल्कुल एक तरह से समाज के अंदर इंट्रफेरेंसी पूरी तरह समापत हो जाएगा यदि गाहों के अंदर सोशल सिस्टम के अंदर हमारे बड़े हमारे बुजुर्ग अगर बीच ऐसे हजारों मामले, मैं आपको अरियाना के अग्जांपल लिगी जगे, चतिसगड़ के अग्जांपल देता हूं, वहां पर जो गाउं के अंदर आदिवासियों के अंदर एक भी मुकदमा, सिविल लोगा कोड तक नहीं पहुचा, सारे सारे गाउं के अंदर सेटलमेंट हो सकते हैं. गुरिंदरपाल सिंग जी, हमने सामाजिक पक्ष जाना, राजनितिक पक्ष जाना, कानूली पक्ष क्या कहता है? उस व्यक्ति को एक सवितंतरता देता है, जिसे कहते हैं, राइट तु लाइफ, और राइट टु लाइफ इस नाट मेरली एक्जिस्टेंस, इडिज राइट टु लाइफ जिगनिटी, मैरी जिंदगी है, उसको डिफाइन करने का किसी व्यक्ति को अधिकार मेहीं ही है, व आर्टीकल तेरा कस्टम को भी कनून मानता है और साथ की साथ मेरी बहन में संतोष दिया ने एक बात कही मैं वो कहने वाला था वो पहले कहेगी कि सगे मामे के साथ शादी हिंदू समाज में अंधरा प्रदेश में होती है शिर्चा में चले जाओ गुराल में चले जाओ एक कम कामजक्टों का राता कंबोस्ओं का तो इसलिए यह कौन करने वाले कि कौन उला कर Mr. sales को दिए जाहां करता है कि सपंदाृं की UA और फरीछ दिफला की हिंदू कोड की हिंदूा remained कैसे चात्य थाहों में करता है का करता है कैसा करता उसको परूब करना कि वो कस्टिम है और शादी गलत हुई है या ठीक हुई है इसका फैसला करने के लिए अदालते बड़ी हुई है इसका फैसला करने के लिए कनून बना हुआ है इसका फैसला करने के लिए एक्स्ट्रा ओर्डिनरी अदालतों की जरूरत नहीं है भामनाओं के नाम पर हमा दो बालिक आदमी सगे भाई बेन शादी कर सकते हैं, यदि वो कनुनी है तो कर सकते हैं, लेकिन वो कनुनी नहीं है, वो गैर कनुनी है, हिंदू पेरिच लाकित है, इसलिए इस तरह के आर्ग्यूमेंट दे के खाब पंचेतों द्वारा इस तरह के किये जाने डिक्टेत को टेस्टिफाई नहीं है, ये दिस सब्सक्राइब कर सकते हैं, ग्रिच में दे नहीं किया, तो किसी ने जम्म एक जावा, नहीं किया दूसरी बात, आपका वह आप लोगों को गाउं में नहीं करेंगा यह रोज हम सुनते हैं रोज न्यूस पेपर में आता है आप नया कनून बनाते हैं जो पुरून ने लिखार कनून में बताया है सबसे पहले आप पब्लीकली हमारे उपर इल्जाम लगा रहे हैं सबसे पहली चीज दूसरी बात कभी किसी खाप पंचायत ने आज तक कोई ओनर की लिंग नहीं की दूसरी बात किसी खाप पंचायत ने इस तरह का कोई फर्मान जारी नहीं किया तीसरी बात यूपी का मामला गोजार बारेगा सुन लिजी एक बार के लिए सुनिया आप बागपत जीले का मामला मैं हुटा रही हूं आपको सत्रह जून का ये पूरा मामला है तो जीले के बिफ्लू ने के अंतरवति आता में इसका जवाब दें लिस्ट जो दिखाई है ये लिस्ट आप नहीं दिखाते तो भी हमें मालूम था आपको मैं कलियर बटाते मैंने आपकी बात सुनी मैंने जवाब दिया आप मैंने ये आपके मामले सुन लिए आप एक मुझे मेरी बात सुनी है अब आप इस बात पर आ गए कि खापंचायद का नाम ही बताइए आप देखे आपने का कि तुगलकी परमान लिए आप इसका जवाब देना है जोड़ी जी आपने लंबी चोड़ी लिस्ट खाप पंचायदों को कट गरे में डाल के आप इसका जवाब हमसे जरूर मांगे देखे हमारे बुजर्गों को जिस तरह से इन लोगों ने पूरी लिस्ट बढाते कट गरे में खड़ा किया है हमसे जवाब तो लिजिए करेंगे ज़िए जवाब तुबड़ी लिए जाना होगा उसके बाद चर्चा हम करेंगे कहां कहां तुगलकी परमान सुनाएगा उस चर्चा करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद और साथ ही आज जो सुप्रीम कोट ने कहा उसका क्या असर पड़ेगा चर्चा करेंगे एक ब्रेक के बाद प्रेके बाद फिर से आपका स्वागत है देश की सबसे बड़ी अदालत ने आज केंद सरकार को फटकार लगाई है कहा है कि जो खाप पंचायते हैं जो इस तरहां के संगठन हैं जो की विभा को लेकर सवाल खड़े करते हैं रोके जाने की कोशिचिंग करते हैं उनको सरकार बेंड करें सरकार बेंड नहीं कर सकती तो वो बताए कोट जो है उस पर आदेश देगा उस पर फैसला सुनाएगा उसे को लेकर चर्चा हम कर रहे हैं वीजेपी का पक्ष जानने की कोशिच करेंगे चोहान साब देखे मैंने पहले भी कहा कि जो खाब पंचायते हैं उनको सही परिप्रेक्ष में बहुत बार देखा नहीं गया है उनको समझने की कोशिच नहीं की गई है इसलिए बहुत सारी मिसकंसेप्शन पैदा हो गई हैं खाब पंचायत का हर निर्णे उसको तुगले की फरमान कर नहीं है और खाप पंचायतों के एतिहासिक जो संदर्व है उसको भी समझने की जरूरत है अभी हमारे एक पैनलिस्ट मित्रण ने कहा कि उनको 400 साल पुराना या 1000 साल पुराना करार दे देना ये गलत है मैं समझता हूं उनको भी शायद एहसास नहीं है उन्होंने कभी हरिया पश्चमी उत्तरप्रदेश का जुक्षेतर जहां पर खाप पंचायते परंपरा से सैकड़ों सालों से चल रही हैं संभवत उसका इतिहास उन्होंने काईदे से देखा ना हो उस पर निगाह न डाली हो खाप पंचायते हमको परंपरा से प्राप्त हुई है और उन्होंने आजादी की लड़ाई समेत, समाज के समक्ष का जब जब छोटे बड़े कोई मसले आए, उन्होंने सकारात्मक, रचनात्मक भूमी का इतिहास में अदा की है, इसलिए खाप पंचायते कोई पाप हैं, खाप पंचायतों पर रोग लग जानी चाहिए, मैं आपको रोग आपसे ही सवाल करने के लिए अनुरोद है, आपके वाकिपूरे कीजिए, ये वाकिपूरे कीजिए, नैं ये कह रहा हूं कि खाप पंचायतों को आख मून्द कर बंद बैन लगा देना चाहिए, ये दलील इसमें कताई कोई दम नहीं है, इस पर तो प्रश् सब्सक्राइब कर लिए, नारी का सम्मान इसमें भी है कि परिवार, संबंद, रिष्टे, ये मानमरियादा के साथ चलें, इसमें नारी का सम्मान है, इसमें नारी का अपमान कहां से हो गया? फिर ये जो बाते कहीं जाते हैं, मैं फैसला कहूंगी, मैं फर्मान नहीं कहूंगी, कि सिर पर पल्लू लेकर ही जाएं, या बाकी जिस तरह के आदेश सुना दिये जाते हैं, जो फैसले सुना दिये जाते हैं, क्या उसमें नारी का जो सम्मान है, उसको वो आहत नहीं होता जो तीजी सरकार अपना पक निश्चित रूप से अदालत में रखेगी, मैं एक बात कहने के लिए आपके बिशाद बैटा हूँ, कि खाब पंचायतों के निर्णे उन पर चर्चा नहीं होनी चाहिए, ऐसा किसी नहीं नहीं कहा, खाब पंचायतों के निर्णे अंतिम यह सिलसिला भी बंद होना चाहिए, जोतीजी बड़ी लंडी लिस्ट आपने आपके बास, धुल साब कुछ कहना चाहरे है, जोतीजी मैं 24 की सबसे पुरानी खाप है, मुगल समय में किस परकार से उन्होंने मुगलों के साथ मिलवा लिया था, सब जानते है, गुलिया खा सबस्साइब होते हैं तो पर समान समय के साथ जब गाउं के गाउं जा करके खटे हो इकटे होते हैं, मुझे पता है किस परकार की हमारी के फैसले करते हैं, मेरे खुद की खाप ने भी पिछे फैसला किया था कि डीजी नहीं बज़ेगा, आप दहेज नहीं लेंगे, आप जो है बच्चे के जनम पे रुपे से ज्यादा आप दहेच नहीं लेंगे और आप इंटरकास्ट मेरीज को नहीं रोकेंगे यह मेरी खाप का द्वारा लिया गया फैसला है अगर उसके बावजूद भी कोई कहता है कि खाप को गल्थ पॉस्चर करना मैं आप कहा रहा हूं कि रखी है चक्तिवाहिनी की हम बात कर रही हैं वही 2010 पुझ दोहजारं चाहे शक्ति वाहिनी हो, चाहे महिलाओं के अधिकारों के लिए लड़ने वाला कोई दूसरा संगटन हो, महिलाओं के अधिकारों के प्रती भारत का सम्विधान भी committed है और सम्विधान के दाइरे में काम करने वाले सब लोग, उसमें राजनितिक दल्बी हैं, एक्रोस पार्टी लाइन सब खड़े हैं, लेकिन किसी को भी आख मूंद कर हमारी परंपराओं को गाली देने का अधिकार हम नहीं दे सकते हैं, और इसकी छूट हमको सम्विधान देत कारे ये विशा आएगा, उस पर चर्चा करेंगे, संतोष जी, वो कोन लोग होते हैं, जो शादी करने पर जो नविवाही जोडा होता है, जिनके बच्चे भी हो जाती है, उनको भाई वहन बनाया जाता है, उनको गाउं से निकाल देते हैं, क्या वो खाप पंचायती नही हैं, अगर वो खाप पंचायती नहीं हैं, तो कॉर्ट में? या किसी हस्बन वाईब को बहन भाई बनाने की बात हो, ये हमारे सामने भी मामले एक दो आये हैं, हमने उसका खुल कर विरोध किया है, खाप पंचायते मैं बताना चाहूंगी क्या है, खाप पंचायते एक गोत्र का एक मुखिया, खाप पंचायत का एक मेंबर है, सबसे चुनते हैं या और गाओं के कॉमन लोग जो उनके बीच में चीजें हो जाती है वो खाप के साथ जोड के दिखाया जाता है जो सबसे बड़ा दुरबागय पूरन है क्योंकि खाप पंचायतों के लिए जो समाज की जो विचारदारा है जो उनका आचन है जो उनकी संस्कृत करें समेंट साब क्या खाप पंचायते समयां के सरकार हैं मैंदर जोती ये बात कहता हूं आप 1857 का त्यास देखें अठार हमें सबसे ज़यदा जंग जो है नहीं हो अंग्रेज के खिलाब का पंचातों लड़ी और उस अंग्रेज सरकार ने खाप पंचातों पर परती पर पर फिर प्रतिब्द लगाने की बात जो कई जा रही है आप कारी युद्ध पर फिर कार्य ना करें लेकर खाप पन्चैतों पर पर फिर लगाना बड़ा वग्या पूंगी अब करेंगे तो स्वीकार नहीं करेंगे आप डिसकेशन करिए कानून को कोई तोड रहा है तो उसको पास मैं यह पूछना चाहिए अज पर्टांग्रेस बीजेपी और इनेलो सब अब इक मत हैं क्या राजदिती कोई फंडा इसके पेछे रंजीता जी ऐसा कुछ नहीं है जोती जी बात यह होती है कि वह परंपराः वाली बात है कि जो चीजे अगर तुड़िती फरूमान कि कोई खाप भी देती है कोई आम इंसान भी देता है तो वह गलत है अगर वह कहत है तो आप उतको यह मत जोड़ी कि वह खापी है वह गाओं के आम लोग भी हो सकते हैं जिनको खापों का दर्जा दिया जा रहा है आज का निफ्यूजन इस चीज में गाओं के कुछ बजूर देने वाले क्या इनको निर्धारित किया गया है क्या इनको परिवाशित किया जोड़ी आपसे सवाल करेंगा जोड़ी जब भी एक गाम होता है वहां पर पर पंचायती में खाप के लोगोते वो चुनिंदा लोगोते हैं जो की हर फैंसले पर बैटकर पंचायत करते हैं और मसले को सुल्टाते हैं अभी रवीद्द धूल जी ने बताय था कि हमारे पा हम इंको बैंक कर देते हैं तो मारे पास इतने जजिस हो जो हमारे रोज की केस सुनकर निप्टा सके चोटे-चोटे इतने मसले आते हैं जो कानून सौल ने कर सकता वह पंचायती है आप यह कह सकते हैं कि गाइडलेंस सुप्रीम कोड द्वारा जारी किये जाएं कि यह यह खापंचायतो की दाइरे से बाहर है इस पर उनका फैसला लेना बैन है खापंचायतो को बैन करना इस नौट असरू सकती है हरयाना के अंदर क्योंकि एक दो सचा सल प्राजिक हापंचायते नहीं है यह हजारों साल पुराइज पंचायते हैं पर हां अगर यह कहना है कि किसने लड़की ने लड़की को छेड़ा और उसकी बाद चार जुते मार कर उसको बाफ कर दिजेंगे नहीं पुरानी नहीं क्योंकि यह परंपराइक लोगों को कानून जो लोग कानून के पास जाकर यह कौन तै करेगा कि इनसाफ हुआ सखी हुआ कि जो जो पंचायतें निर्वाचित हैं वो कानून के तह चलती है जो कोडिफाइड ला है वो उस हिसाब से चलता है जो कुछ फैसले समाज के स्तर पर करने होते हैं वो समाज के इनफोर्मल संगटनों द्वारा बहुत बहतर ढंक से पहले भी लिये जाते रहे हैं भविश् मिस्प्लेस करते हम चीज को खाब पंचायतों को हम जीन्स पर प्रदिबंद के लिए उसके साथ इडेंटिफाइ करना शुरू कर देते हैं हमारा ये कहना है इसमें जनेटिक्स भी इनवोल्ड है जो संतोष जी ने बात एक कही थी के सगोत्रिय मैरिज का अगर विरोध करत आई हमारी पंचायतें वो परंपरा के परंपरा का वालादेकर करती है परंथू इसमें बहूत बड़ा विज्ञान चुपा हुआ है की सगोत्रिय विवाह कर होते हैं जल्दी डेरिजS Edu.B गुट्रिये विवाह सेंकडों बीमारियों के जनक बनते हैं, वो समाज के सेहड के लिए वर्तमार और वविशा के लिए दुरूस्त है, यह तुरूस्त है, यह तमाम चीजें हम मानें लेकिन उसके बाद शादी से रोके जाने का तरीका कम से कम तैहो, सजाद उद्धिर आती यह मेरी प्रारतना मीडिया से भी है। इस व्यक्ति के बीत में शादी हो सकती है। कोछ लोग उसका ठेका क्यों लेते हैं कि हम जब रदस्ति शादी कराएंगे। अठारे साल के जो युवक युवती है, वो गड़े में गिर रही है। खाब पंचायतें दोनों पक्षों को बिठाती हैं, अगर दोनों विलिंग होते हैं, तब तक खाब पंचायतों का फैसला लागू होता है। अगर दोनों में से एक बिपक्ष ये कह देता है, कि मैं आपके फैसले से सहमत नहीं हूँ, तो वो कोट में जा सकता है। खाब पंचायतें कोई platform नहीं है, खाब पंचायतें एक system है, एक विवस्ता है, एक विशारदारा है जिसके तहत लोग रहना चाहते हैं, हम निरधारीत करेंगे, हमारे बुज़र्गों को हमने मानना है, हमेरे बुज़र्ग तै करेंगे, कि हमारे बच्चे किस तरा से रहे हमारे बुजर्ट तै करेंगे हम पूरे कपड़े पहन के बाहरर निक्टेज़ством वगतलाब जरूरी नहीं। को एक कारण हो सकता है कि खाप पंचायतूं का अपना खौफ है अपनी परिभाशाइं है आनबानशान की आप सवाल भी जाब दीती देखिए जो आप लिंगनपाद की बात करें हैं उससे उन्दर के लिंग से कोई लेना देना नहीं उन्दर के लिंग एक होगा दो होंगे च शुवाइट वाइव फैसले सुनाती है आप लोग कुछ तो सुरिकार कीजी संतुर से अपनी वी फैसले क्या लेती है फिर रोगोगों के वैसले क्या है हुआ है और लोग का अंगर रही है देखिए जोती चेलिछ चौनिय वहां तो सवाल पूचेंगे जवाँजीगा मैं एक छोटा सा उदान देता हूँ मेरे दिनोरी गाउं में बहुत बड़ा गाम अजीन जिला के अंदर सुप्रिम कोट का एक फैंशला है कि जमीन का मैट्र था जी और सुप्रिम कोट के अदेश से कि इसको कपजा दुआ जाए एक पार्टी को खटकर गोथ के थे दूसरी स अगेंस्टे को लेकर एक भी उधारन आप लोगों ने नगी दिया कि खाब पंचायते क्या फैसला लेती हैं पूरे घंटे में जोती जी खाब पंचायते ना तो इंटरकास्ट मेरीजिस के अगेंस्ट हैं ना किसी दूसरी शादी के अगेंस्ट हैं कोई किसी तरह से शाद कि तरह से बहुत विनमरता से कह रहा हूं कि समाज की स्थापित अच्छी परंपराओं की रक्षा सब को करनी पडेगी और वो परंपर आई अगर खाब की अच्छी परंपराओं हैं तो हम सबको राजनाइती कि कि खाप पंचायतों की बहुत शुक्रीं आप सभी इसे हमानों कहां उसको लेकर चर्चाघर की कि खाब पंचायतों को केंदर सरकार बंद करें नेकि तो सुप्रीम कोट उसको लेकर एक्षण लेगा फिल अ please दीजें जासर। झाल झाल झाल